पता नहीं क्यों, सच में मुझे नहीं पता मैं इस बकवास शो को क्यों देख रहा हूं, बावजूद इसके कि सेकंड सीजन में मुझे पता चल गया था बहुत ज्यादा बकवास है। तो आज की इस वीडियो में चर्चा करेंगे money heist web series के थर्ड सीजन के बारे में और थोड़ा बहुत हम इसके फोर्थ सीजन को भी मतलब उसके बारे में भी डिस्कस करने वाले। देखो इसके थर्ड सीजन में तकरीबन आठ एपिसोड हैं और हर एपिसोड की लेंथ वही 45 से 50 मिनट के आसपास है। सेम हाल फोर्थ सीजन का है। फिलहाल मैंने थर्ड सीजन कंप्लीट किया और फोर्थ सीजन हाफ ही मैंने उसका कंप्लीट किया है। कभी कभी आपका मन ऐसा किया है कि आप एक बकवास चीज देख रहे हो, बावजूद इसके ये जानते हो कि वो बकवास आप उसको देखते ही जा रहे हो। पता है क्यों? क्योंकि वो बकवास है। खैर जिनको कहानी के बारे में नहीं पता है तो थोड़ा बहुत उनको कहानी के बारे में बता देते हैं। एक Professor है, वो कुछ लोगों को पकड़ता है, कहते हैं हम बैंक ऑफ Spain के अंदर एक डकैती करने वाले हैं, चोरी करने वाले हैं, आ जाओ, मैंने एक प्लान बना रखा है। और वो इनको लेकर जाता है, उसमें प्लान बना रखा है, वो मतलब उसमें चोरी चोरी कर रहा होता है। ठीक था, मतलब इतना सही था कि एक चोरी वाली एक वेब सीरीज देख रहे हैं, ऑब्वियसली उसमें चोरी होनी है जैसे इसका नाम है। ठीक था, मतलब सही था, इन्होंने जो प्लॉट बनाया बिल्कुल बढ़िया था। लेकिन भाई इसके अंदर जैसे इन्होंने आइडियोलॉजी घुसेड़ी है अपनी, मतलब जिस तरीके से इन्होंने रिप्रेजेंट किया है इन चोरों को कि वो लोगों के बहुत बड़े मतलब मसीहा हैं। मतलब ऐसा समझो एक देश बिल्कुल भ्रष्ट हो चुका है, जैसा इसमें दिखाया जा रहा है कि Spain बिल्कुल भ्रष्ट हो चुका है और वहां पर ये जो लोग चोरी करने आते हैं, जनता, Spain की जनता इनको मसीहा मान लेने मान लेने लग जाती है कि हाँ ये देखो ये मसीहा है, और ये भी अपने आप को भैया तुर्रम खां समझने लग जाते हैं और ये सोचते हैं कि अब तो भैया सरकार वर्सेस हम हो गए, मतलब सरकार वर्सेस चोर, अब ये चोर जो है वो इस देश को बचाएंगे। मुझे एक बात समझ नहीं आई, मैं जब से इसके फर्स्ट सीजन से लगा हूं, इन चोरों ने जनता को क्या ऐसा दिखाया, क्या ऐसा बताया, क्या ऐसी उम्मीद दी जिससे जनता ने इनको अपना हीरो बना लिया। कोई एक पर्टिकुलर चीज ऐसी कि यार भ्रष्ट हो चुका था, अब भ्रष्ट में अब यही वर्ण, यही जो चोरी कर रहे हैं वही असली असली में हीरो है। अरे भाई वो भी तो तुम्हारा ही रुपया चुरा रहे हैं, वो भी एक तरीके से जो बैंक में रुपया रखा है वो सरकार का थोड़ा ना, वो भी तो जनता का रुपया होता है, मतलब जनता का रुपया है और उस रुपए को तो वो चुरा रहे हैं, मतलब वहां की करेंसी, रुपया तो अपने देश की करेंसी, मतलब समझ रहे हो ना, मनी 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 मनी, हाँ जो मनी चुरा रहे हैं। और जिस सरकार के खिलाफ ये जनता नारे लगा रही है भाई साहब, उस सरकार को चुनकर तो इन्होंने ही भेजा था, और नहीं पसंद है तो भैया दोबारा से चुन लो यार, बिल्कुल आसान सा। चोरों को मसीहा बनाने का क्या तुक बनता है यार। और सच में ये वाली जो सीरीज है वो बहुत ज्यादा इंटॉलरेबल है, मतलब इसको सहना, इसका हर एक एपिसोड देखना, एक एक एपिसोड देखता हूं दिन का, मतलब इसको जब देखता हूं भाई साहब मैं एक तो हंसी भी आ रही होती है और ऊपर से गुस्सा, इरिटेशन, सब मतलब सब फीलिंग महसूस कर रहा होता हूं वहां पे। ये क्या बनाया है और क्या सोचकर बनाया है, मतलब दाग देनी पड़ेगी ऐसे लोगों को भी, ऐसे ऐसे शो बना देते हैं जहां पर एक ऐसी आइडियोलॉजी दिखा देते हैं कि हाँ भैया अगर तुम्हारे हाथ में कुछ नहीं है तो जाकर भैया किसी भी बैंक में डकैती कर लो, अब जनता वहां की तुम्हें हीरो मानने लग जाएगी। और जो सरकार है, जो पुलिस है, जो मतलब पुलिस और एक आर्मी, उसको तो भैया लोग दुश्मनी मान रहे हैं। भाई वो वो उसी उसी सिस्टम से चुनकर आए हुए हैं जिस सिस्टम में वो लोग रह रहे हैं, किसी और प्लेनेट से नहीं आए, वो तुम्हारे ही लोग हैं। अगर तुम्हें वो पसंद नहीं है तो दू, दूसरे चुन लो यार। इतना इजी सा मेथड उनसे ये नहीं हो रहा। और जिस तरीके का इसमें जो ऐसी स्पेन के अंदर डेमोक्रेसी की बात दिखाई गई है, भाई जनता को तो पूरा सपोर्ट दिया जा रहा है ना। आप बोलो, लोगों को अगर पता चल गया तो लोग हमें उखाड़ के फेंक देंगे, तो ये वाली चीज जो सरकार के अंदर अंदर जो डर दिखाया गया है, जिससे ये पता चल रहा है कि भाई सरकार कहीं ना कहीं जनता की सुन रही है। अगर इतनी ही तानाशाही सरकार होती तो उसको क्या घंटा फर्क पड़ता है, जनता जो भी सोच ले जो भी कर ले, वो खड़ी होने देती वहां पर सड़कों के ऊपर के भैया वो मतलब ताकत लेके खड़े हो रहे हैं कि हाँ भैया हम सरकार के खिलाफ हैं, हम इन चोरों के खिलाफ हैं, वो इतना खड़ा होने भी देती, इतना वो सह लेती। अगर इतनी ही खराब होती वो सरकार तो क्या तुक बनता है इस बकवास को दिखाने का। और इसकी आइडियोलॉजी तो मैंने कहा कि बकवास थी ही थी, साथ में जो इस तरीके के जो इसमें चोर दिखाए गए हैं भाई साहब, उन इतने बददिमाग है। मैं देखो उनको अनपढ़ बिल्कुल भी नहीं कहूंगा, क्योंकि अनपढ़ इंसान जो है वो बहुत समझदार होता है। मैं ये कभी नहीं कहने वाला कि अनपढ़ है वो जा, मतलब जाहिल जरूर है, लेकिन अनपढ़ तो बिल्कुल भी नहीं कहूंगा। अनपढ़ एक समझदार इंसान है, उसकी क्यों मैं एक तरीके की क्यों उसकी बराबरी इन बकवास लोगों के साथ करूं। तो ये जाहिल जो लोग इसमें दिखाए जाते हैं भाई, अपने आप को वो हीरो समझ रहे हैं। एक तो उनके बात करने का जो ढंग है यार, वो इतना ज्यादा बकवास है ना, इसको देखने से ही उल्टी आ रही थी। अब तुम ये सोचोगे यार इतना बकवास है तो देख क्यों रहे हो। मैंने कहा ना यार, बकवास को इसलिए देख रहा हूं क्योंकि मैं ये हद देखना चाहता हूं, एक बकवास कितनी हद तक जा सकती है। और इसकी हदें तो भैया बहुत ही गहरी हैं। और इस आइडियोलॉजी के अलावा जो ये जो चोर यहाँ पर बैठ के एक दूसरे के ऊपर बंदूक तान देते हैं, अपने ही दोस्तों के ऊपर, अपने ही कलीग के ऊपर, अपने ही पार्टनर्स के ऊपर कि भाई मैं तुझे गोली मार दूंगा या मार दूंगी, भाई सीरियसली वो कभी भी एक दूसरे को गोली नहीं मारने वाले हैं, क्योंकि जिस तरीके की उनकी सोच है वो एक दूसरे को सपोर्ट करने ही आए हुए हैं। वो फालतू का ड्रामा है भाई, वो इतना ओवर लगता है ना यार कि यार ये बकवास मत दिखाओ यार। और कहीं कहीं पर तो ऐसे ओवर ड्रामेटिक चीज दिखा रहे हैं कि भाई अपने एक वो लेडी लिस्बन लिस्बन करके वो अपने बालों को एकदम बांधती और बात करने आती और फिर एकदम से ऐसे, यार वो इतना मुझे बकवास सा लगता है यार, कितनी तुम यार क्या बकवासपंती कर रहे हो, सामने साफ पता चल रहा है फेक चीजें चल रही हैं। और भाई मुझे एक चीज समझ नहीं आ रही, इनको चोर बनाया तो बनाया किसने बनाया, मतलब चोरी करने आया है वहां पर ये प्यार के पेंचे लड़ा रहे हैं, बात बात पर प्यार के पेंचे लड़ रहे हैं इनके, मतलब जहां देखो बाथरूम में, कमरे में, कहीं पर भी स्टार्ट हो जा रहे हैं। और हर इंसान, चाहे वो पुलिस वाला हो, चाहे वो चोरी करने वाला हो, चाहे वो उनके बीच में बैठा कोई होस्टेज हो, हर कोई बस ठरिया मतलब ठरक से भरा पड़ा है। मतलब ये पूरा शो ही वैसे देखा है तो ठरक से भरा पड़ा है। एक तो आइडियोलॉजी थी घटिया, ऊपर से इसके हर एक सीन के अंदर जो ये वाहियातपन दिखाया गया, फिर उसके बाद इसमें हर चीज के ऊपर गाली दिखाई गई है, इसका कोई सेंस नहीं बन रहा है। भाई चोरी करने आए हो, एक बढ़िया प्लान बनाओ जिससे हमें भी देखकर हैरानी हो। और मुझे कोई भी सस्पेंस नहीं था भैया इसके अंदर ये कर पाएंगे। ऑब्वियसली जिसके अंदर मैं प्रेडिक्ट कर सकता हूं यार आखिर में ये चोर ही जीतेंगे, क्योंकि जिस तरीके की मैंने पूरा शो नहीं देखा ना, मैंने किसकी कहानी कहीं पर भी सुनी है। मैंने तो ये शो इसलिए देखना शुरू किया था क्योंकि इसके बारे में चर्चाएं बहुत हो रही थी। जब इसके लास्ट में इसका फाइनल सीजन आया था, पार्ट टू आया था सीजन फाइव का, तो वहां पर जिस तरीके की वीडियो बना बनाकर डाली जा रही थी यूट्यूब के ऊपर भी, या thank you thank you India कर रहे थे, तो तब वहां से चीजें मतलब मतलब ग्रैप हुई कि मतलब चलो देख लेते हैं यार इतना ही क्या है इसके अंदर। मुझे इसकी एंडिंग नहीं पता, बट जिस तरीके की जैसे चल रहा है तो एंडिंग में ऑब्वियसली यही होगा, ये चोर जीतेंगे, सरकार को नीचा दिखा देंगे और कहेंगे कि हाँ चोर ही सबके बड़े राजा हो गए, मसीहा हो गए। जब मतलब जनता को बस हर एक हर एक इंसान को अब चोर बनने की जरूरत है, उसी से बदलाव आएगा, उसी से एक जो सोच है वो सबकी एक समान। और भाई थर्ड फोर्थ सीजन यार इतना कुछ है मेरे पास बताने को। इसके फोर्थ सीजन में वो एक Professor जाके जनता को बताता है कि देखो जी हमारा एक बंदा इन्होंने पकड़ लिया है, अब ये संविधान का पालन नहीं कर रहे हैं। भाई तुम चोर हो, तुमने पहले उससे पहले बैंक में डकैती डाल के पैसा छाप के वहां से तुम तुम रुपया लेके गए हो, और अब भी तुम जिस बैंक में खड़े हो उसका तुम सोना जो चुरा रहे हो वो उसी देश का है। तो भाई जनता भी फुल, भाई मुझे लगता है इन्होंने ना कुछ ज्यादा ही पढ़ाई करी, अलग ही लेवल की पढ़ाई कर रखी है इन बंदों ने, जो उनका समर्थन करने में लगे हुए हैं, जो उनका ही पैसा चुरा रहे हैं। वाह भाई वाह, बहुत ही बढ़िया सोच जा रही है यार। तो भाई मेरे लिए तो यार सच में असहनीय चीज है, इसको पता नहीं कब तक मैं झेल पाऊंगा। फिलहाल फोर्थ सीजन का आधा तक जा चुका हूं, फिफ्थ के दो पार्ट हैं, देखते हैं। चलो अगर देखा जाए तो बढ़िया है, नहीं देखा जाए तो कोई भी फर्क थोड़ा ना पड़ रहा है, बकवास है, बकवास पड़े रहेगा साइड में। तो आज के लिए इतना रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।